इंटरनेशनल लिट्टी चोखा पूरे विश्व में पहचान का मुहताज नहीं है। पूरे विश्व में लोग लिट्टी चोखा की सोंधी, सुगंध और इसके बेहतरीन स्वाद से जरूर परचित होंगे। और जो लोग नहीं परचित हों वह इस वीडियो को जरूर देखें। में त्रेता युग से ही लिट्टी लगाने और प्रसाद स्वरूप उसको ग्रहन करने की परंपरा चलिया रही है। ठेट विहारी व्यंजन लिट्टी चोखा के दिवाने सिर्फ भारत ही नहीं बलकि विदेशों में भी मौजूद है। यहां बक्सर में आज एक साथ हजारो नहीं लाखों की संख्या में लोग लिट्टी चोखा लगा रहे हैं। बक्सर के प्रतेक घर में आज के दिन लिट्टी चोखा लगाने की परंपरा है। इतना ही नहीं दूर दराज से विश्रधालू बक्सर पहुंचते हैं, लिट्टी चोखा लगाते हैं और प्रसाद स्वरूप उसे ग्रहन करते हैं। इसके पूर्व उत्तराइनी गंगा में असनान करने और भगवान स्रीडाम से जुरे तीर्थरस्थलों का दर्शन करने की भी परंपरा है। इतना ही नहीं लिट्टी लगाने के बाद उसे स्वेम खाने के साथ साथ लोगों में भी बाटा जाता है। बक्सर में लिट्टी चोखा का यह महापर्व आज यानि की रविवार को मराया गया। दूर दराज से पहुँचे लोगों ने किला मैदान समेत चरित्रवन के विभिन्ने इलाकों तथा नगर के विभिन्ने इलाकों में एक साथ सामुहिक रूप से लिट्टी चोखा का भोज गिया। सरप्रथम गोईठा यानि की उपले को सुलगाया गया और फिर उस पर बैगन आदी पका कर चोखा बनाया गया और फिर उसी आग पर लिट्टी सेंकी गई। लोगों ने न सिर्फ यहाँ पे लिट्टी चोखा का प्रसाद ग्रहन किया बलकि लोग इसे अपने स्वजनों के लिए भी लेते गए। करने के लिए न सिर्फ बिहार बलकि बंगाल, उरिशा, मुंबई और अन्य राज्यों से भी लोग यहाँ पहुचे हुए थे। इसके अतरिक्त बक्सर की तक्रीबन 20 लाह की आबादी में शायद ही कोई ऐसा घर होगा जहां आज के दिन लिट्टी चोखा नहीं बनाया गया हो। अब तो लोग न सिर्फ परंपरा बलकि पिकनिक के रूप में भी इस टेवहार का खूब आनंद लेते हैं। पंचकोशी पलक्रमा यात्रा और पंचकोशी पलक्रमा यात्रा के तहत लिट्टी चोखा का यह भोज पूरे विश्व में बक्सर की एक अलग ही पहचान बनाता है। एक प्रसिद्ध लोक गीत भी है जिसमें यह कहा गया है कि माई बिसरी, बाबु बिसरी, बाकी पंचकोशवा के लिट्टी नाहीं बिसरी। इस लोक गीत में यह कहा गया है कि भले ही दुनिया को भूल जाएं लेकिन पंचकोशी यात्रा के अंतरगत बक्सर में लिट्टी लगाने और उसका स्वाद लेने की यह परंपरा कभी भी नहीं भूलेंगे। देखिए किस प्रकार यह किला मैदान लोगों से भड़ा हुआ है लोग लिट्टी लगाने के बाद अब अपने अपने घरों को लोड रहे हैं।